हेलो दोस्तों, मैं संदीप मिश्रा आप सभी का स्वागत करता हूं आपके YouTube channel S M classes में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम पी ब्लॉक के अंतर्गत सल्फ्यूरिक अम्ल के बारे में पढ़ेंगे, यानी कि हम जानेंगे कि सल्फ्यूरिक अम्ल क्या होते हैं तथा सल्फ्यूरिक अम्ल बनाने की जो कॉन्टैक्ट प्रोसेस है, जिसे हम हिंदी में बोलते हैं संस्पर्श प्रक्रम, और बहुत सी किताबों में ये आपको संपर्क विधि के नाम से भी मिलेगा। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। आपके एग्ज़ाम में सल्फ्यूरिक अम्ल के निर्माण की जो कॉन्टैक्ट प्रोसेस है वो बहुत पूछा जाता है, तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है। वीडियो को ध्यान से देखिएगा और पूरा देखिएगा। तो आइए आज के वीडियो की शुरुआत करते हैं और सबसे पहले बात करते हैं हम सल्फ्यूरिक अम्ल के बारे में। तो यदि हम बात करें सल्फ्यूरिक अम्ल की, जिसका फार्मूला होता है H2SO4, तो सल्फ्यूरिक अम्ल के बारे में पहले हम कुछ जनरल चीज़ें जान लें जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है और उससे आपके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी बनते हैं। तो आइए देखते हैं वो जनरल चीज़ें क्या है। तो यदि हम बात करें सल्फ्यूरिक अम्ल की, तो सल्फ्यूरिक अम्ल एक महत्वपूर्ण रसायन है जिसका प्रयोग प्रयोगशाला एवं उद्योगों में सबसे अधिक किया जाता है। अतः इसे रसायनों का राजा या फिर हम कह सकते हैं किंग ऑफ केमिकल भी कहते हैं। तो जैसा कि आपको क्लियर हो रहा होगा कि जो सल्फ्यूरिक अम्ल है, सल्फ्यूरिक अम्ल का प्रयोग सभी रसायनों में सबसे अधिक किया जाता है, इसलिए इसे कहा जाता है किंग ऑफ केमिकल। तो इस पॉइंट को याद रखिएगा, एक नंबर के क्वेश्चन में ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। वही बात करें सल्फ्यूरिक अम्ल के एक और नाम की, तो सल्फ्यूरिक अम्ल ऑयल ऑफ विट्रियोल के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि प्राचीन समय में यह ग्रीन विट्रियोल के आसवन से प्राप्त किया जाता था और यह तेल के समान गाढ़ा द्रव होता है। तो इस पॉइंट को भी याद रखिएगा कि सल्फ्यूरिक अम्ल को हम ऑयल ऑफ विट्रियोल भी कहते हैं। क्यों कहते हैं? क्योंकि प्राचीन समय में यह ग्रीन विट्रियोल के आसवन से प्राप्त किया जाता था। तो आइए इसे हम रिएक्शन के थ्रू समझते हैं। तो यहाँ पर फार्मूला लिखा हुआ है ग्रीन विट्रियोल का F E S O four dot seven H two O. इसे आप फेरस सल्फेट के नाम से भी जानते हैं। तो जब हम इसका आसवन करते हैं तो फेरिक ऑक्साइड, सल्फ्यूरिक अम्ल, सल्फर डाइऑक्साइड और जल बनता है। क्योंकि प्राचीन समय में हम ग्रीन विट्रियोल के आसवन से सल्फ्यूरिक अम्ल प्राप्त करते थे, इसलिए इसे ऑयल ऑफ विट्रियोल कहते हैं। आइए चलते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक की ओर, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है, सल्फ्यूरिक अम्ल के निर्माण की विधि या फिर हम कह सकते हैं सल्फ्यूरिक अम्ल का विरचन। तो सल्फ्यूरिक अम्ल के निर्माण की जो सबसे आधुनिक और मोस्ट इंपॉर्टेंट विधि है वो है संस्पर्श प्रक्रम, जिसे हम कॉन्टैक्ट प्रोसेस या फिर संपर्क विधि के नाम से भी जानते हैं। तो ये आपके सिलेबस में मेंशन है और बड़ा ही इंपॉर्टेंट है। तो यदि हम बात करें कॉन्टैक्ट प्रोसेस द्वारा सल्फ्यूरिक अम्ल के निर्माण की, तो कॉन्टैक्ट प्रोसेस में सल्फ्यूरिक अम्ल का जो निर्माण होता है वो तीन चरणों से होकर गुजरता है। तो आइए चलते हैं पहले स्टेप की ओर, देखते हैं पहले स्टेप में क्या होता है। तो फर्स्ट स्टेप में हम क्या करते हैं कि जो सल्फर अथवा सल्फर के अयस्क को, जैसे हम बात करें आयरन पायराइट जिसका फार्मूला होता है F E S two O.
इसको हम क्या करेंगे, वायु में जलाकर सल्फर डाइऑक्साइड गैस का उत्पादन करेंगे। तो फर्स्ट स्टेप में क्या होता है कि हम सल्फर या सल्फर के अयस्क को लेते हैं और उसको वायु में जलाते हैं, यानी कि ऑक्सीजन से क्रिया कराते हैं और सल्फर डाइऑक्साइड गैस प्राप्त करते हैं। तो फर्स्ट रिएक्शन में हमने सल्फर को लिया है और उसका दहन किया है, सल्फर डाइऑक्साइड प्राप्त किया है। इसके अलावा हम सल्फर के अयस्क जैसे आयरन पायराइट को ले सकते हैं, जिसका फार्मूला होता है एफ ई एस टू, इसका भी दहन करेंगे। नीचे आप रिएक्शन देख सकते हैं। तो इसके दहन से सल्फर डाइऑक्साइड गैस प्राप्त होता है। तो ये रिएक्शन आपने जब धातुओं के निष्कर्षण की भर्जन विधि के बारे में पढ़ा होगा तो वहाँ पर इस रिएक्शन को देखा होगा। तो पहले स्टेप में हमने क्या किया कि सल्फर के दहन द्वारा सल्फर डाइऑक्साइड गैस प्राप्त किया, या फिर हम कह सकते हैं कि सल्फर के अयस्क का दहन किया और सल्फर डाइऑक्साइड प्राप्त किया। आइए चलते हैं दूसरे स्टेप की ओर और देखते हैं कि दूसरे स्टेप में क्या होता है। तो दूसरे चरण में सल्फर डाइऑक्साइड की अभिक्रिया वेनेडियम पेंटाऑक्साइड उत्प्रेरक, जिसका फार्मूला होता है वी टू ओ फाइव, की उपस्थिति में ऑक्सीजन से कराते हैं, जिससे कि सल्फर ट्राईऑक्साइड प्राप्त होता है। तो फर्स्ट स्टेप में हमने सल्फर डाइऑक्साइड गैस प्राप्त किया था। अब उस सल्फर डाइऑक्साइड की अभिक्रिया हम पुनः ऑक्सीजन से कराएंगे, यानी कि फिर से उसका दहन करेंगे, और इसके लिए हम उत्प्रेरक लेंगे वेनेडियम पेंटाऑक्साइड वी टू ओ फाइव, या फिर हम प्लेटिनम उत्प्रेरक भी ले सकते हैं। तो जब हम एस ओ टू का ऑक्सीजन से क्रिया कराते हैं तो बनता है सल्फर ट्राईऑक्साइड। तो कहने का मतलब यह है कि फर्स्ट स्टेप से प्राप्त सल्फर डाइऑक्साइड को हम सल्फर ट्राईऑक्साइड में बदलते हैं। यहाँ पर इंपॉर्टेंट चीज़ और भी है कि यह अभिक्रिया एक उत्क्रमणीय अभिक्रिया है और यह एक ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया है, जिसमें कि एक सौ छियानवे किलो जूल ऊष्मा उत्पन्न होती है। यहाँ पर एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट मैं और भी बता दूं कि जो प्लेटिनम है, प्लेटिनम के स्थान पर अब वेनेडियम पेंटाऑक्साइड यानी कि वी टू ओ फाइव का प्रयोग किया जाता है, क्योंकि जो प्लेटिनम है वो एक बहुत ही कीमती धातु है और अभिक्रिया में यह जल्द ही खराब हो जाता है। तो अब प्लेटिनम के स्थान पर मैक्सिमम वेनेडियम पेंटाऑक्साइड प्रयोग किया जाता है। तो इस पॉइंट को याद रखिएगा, ठीक है। आइए चलते हैं तीसरे स्टेप की ओर, देखते हैं कि तीसरे चरण में क्या होता है। तो दूसरे चरण से जो प्राप्त सल्फर ट्राइऑक्साइड है, इसको हम क्या करेंगे, सल्फ्यूरिक अम्ल में अवशोषित कराएंगे। तो जब हम सल्फर ट्राइऑक्साइड को सल्फ्यूरिक अम्ल में अवशोषित कराते हैं तो ओलियम, जिसका फार्मूला होता है H two S two O seven, oleum प्राप्त होता है। तो रिएक्शन याद रखिएगा, मतलब कि यहाँ पर ओलियम का फार्मूला आप याद रखिएगा H two S two O seven, ये बहुत बार पूछा हुआ है, ठीक है, ओलियम के फार्मूले के रूप में। तो नीचे आप रिएक्शन देख सकते हैं कि सल्फर ट्राइऑक्साइड की अभिक्रिया जब हम H two S O four से कराते हैं, यानी कि अवशोषित कराते हैं, तो ओलियम बनता है। तो सिंपल सा रिएक्शन है, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि दो हाइड्रोजन है तो दो हाइड्रोजन हमने लिख दिया, दो सल्फर है तो एस टू लिख दिया, और टोटल जो ऑक्सीजन है सेवन ऑक्सीजन है, इसलिए यहाँ पर ओ सेवन लिख दिया।
तो ये ओलियम का फार्मूला है। इस फार्मूले को मैंने बोला था कि याद रखिएगा क्योंकि इम्पॉर्टेंट है। तो तीसरे चरण में हमने देखा कि सल्फ़र ट्राइऑक्साइड को जब हम सल्फ्यूरिक अम्ल में अवशोषित कराते हैं तो ओलियम प्राप्त होता है। अब इस ओलियम का प्रयोग हम इस प्रकार करते हैं, जब भी हमें सल्फ्यूरिक अम्ल की ज़रूरत होती है इसमें जल मिला देते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि H two S two O seven में जल मिलाया गया और जल मिलाने पर हमें सल्फ्यूरिक अम्ल यानी कि H two S O four प्राप्त हुआ। तो आइए तीनों स्टेप को हम एक बार और समझते हैं बहुत जल्दी जल्दी, ठीक है। तो फर्स्ट स्टेप में हमने क्या किया कि सल्फ़र का दहन कराया, सल्फ़र डाइऑक्साइड प्राप्त हुआ, या फिर हम सल्फ़र के अयस्क आयरन पायराइट का दहन किए तो भी वहाँ पर हमें सल्फ़र डाइऑक्साइड प्राप्त हुआ है। दूसरे चरण में हमने क्या किया कि फर्स्ट स्टेप से प्राप्त जो सल्फ़र डाइऑक्साइड है हमने फिर से इसकी अभिक्रिया ऑक्सीजन से कराई और यहाँ पर हमने उत्प्रेरक के रूप में लिया वेनेडियम पेंटाऑक्साइड या फिर प्लेटिनम ले सकते हैं। तो जब हमने वेनेडियम पेंटाऑक्साइड उत्प्रेरक की उपस्थिति में सल्फ़र डाइऑक्साइड की अभिक्रिया ऑक्सीजन से कराई तो यहाँ पर हमें सल्फ़र ट्राइऑक्साइड प्राप्त हुआ और यह एक ऊष्माक्षेपी उत्क्रमणीय अभिक्रिया है। अब दूसरे चरण से प्राप्त सल्फ़र ट्राइऑक्साइड को हमने ओलियम में बदला। तो हमने क्या किया कि सल्फ़र ट्राइऑक्साइड को H two S O four से अवशोषित कराया। तो जब हमने H two S O four से अवशोषित अवशोषित कराया तो यहाँ पर ओलियम जिसका फार्मूला है H two S two O seven, तो ओलियम प्राप्त हुआ। और मैंने बताया था कि जब भी हमें सल्फ्यूरिक अम्ल की ज़रूरत पड़ेगी हम इस ओलियम को जल में मिला देंगे और जब हम ओलियम को जल में मिलाएंगे तो हमें मिलेगा सल्फ्यूरिक अम्ल, जैसा कि नीचे आप रिएक्शन में देख सकते हैं। तो इन तीन स्टेप को फॉलो करके हम सल्फ्यूरिक अम्ल का निर्माण कर सकते हैं। तो आइए नेक्स्ट हम बात करते हैं इसी टॉपिक से जुड़ा हुआ सल्फ्यूरिक अम्ल की लब्धि के लिए आवश्यक परिस्थितियाँ, यानी कि सल्फ्यूरिक अम्ल की अधिक मात्रा प्राप्त करने के लिए हम किन किन परिस्थितियों का प्रयोग करेंगे। तो यदि आप इन अभिक्रियाओं पर ध्यान दें तो आपको पता चलेगा कि जब इन अभिक्रियाओं में उत्पाद की मात्रा अधिक होगी तो सल्फ्यूरिक अम्ल का निर्माण भी अधिक होगा। तो इन अभिक्रियाओं में हम स्टेप टू में होने वाले रिएक्शन पे अधिक फोकस करेंगे क्योंकि यह एक उत्क्रमणीय अभिक्रिया है और आपने उत्क्रमणीय अभिक्रिया की परिस्थितियों को पढ़ा हुआ है क्लास इलेवेंथ में। तो क्या परिस्थितियाँ हैं, क्या कंडीशन है, उसके बारे में अभी आगे पढ़ेंगे, ठीक है। तो हम सल्फ़र ट्राइऑक्साइड का उत्पादन अधिक करेंगे और सल्फ़र ट्राइऑक्साइड का अगर उत्पादन अधिक करते हैं तो ओलियम अधिक बनता है और यदि ओलियम अधिक बनता है तो सल्फ्यूरिक अम्ल भी अधिक मात्रा में बनता है। तो यदि हमें सल्फ्यूरिक अम्ल की मात्रा को बढ़ाना है यानी कि उसकी लब्धि को बढ़ाना है तो हमें इस अभिक्रिया पर ध्यान देना होगा। तो जैसा कि आप देख सकते हैं यह अभिक्रिया एक उत्क्रमणीय अभिक्रिया है और इसके साथ ही साथ यह एक ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया है। और हम सभी जानते हैं कि उत्क्रमणीय अभिक्रियाओं पर ला शातलिए का नियम लगाया जाता है। तो ला शातलिए के नियम के अनुसार जो फर्स्ट स्टेप कहता है कि अभिक्रियाओं की सांद्रता उच्च रखने पर सल्फर ट्राइऑक्साइड की लब्धि अधिक होती है। यानी कि इस अभिक्रिया में देखें तो जब भी कोई अभिक्रिया होती है तो उसमें यदि अभिकारक की मात्रा अधिक होती है तो जो उत्पाद है उसकी भी मात्रा अधिक बनती है। तो यहाँ पर अगर हम सल्फर डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन की मात्रा को अधिक रखते हैं तो यहाँ पर हमें सल्फर ट्राइऑक्साइड की अधिक मात्रा प्राप्त होती है। या दूसरे शब्दों में ये कह सकते हैं कि जिधर दाब कम होगा और दाब कम रखने के लिए गैस के मोलों की संख्या कम रखनी होती है। तो यदि हम यहाँ पर ऑक्सीजन की मात्रा यानी कि ऑक्सीजन गैस की सांद्रता को बढ़ाते हैं तो यह उत्पाद की ओर कन्वर्ट होता है, यानी कि सल्फर ट्राइऑक्साइड की मात्रा अधिक प्राप्त होती है। अब ऐसा क्यों हो रहा है, इसके दो कारण हैं। पहला कारण यह है कि तो ऑक्सीजन एक गैस है और हम सभी जानते हैं कि यदि हम गैस की दाब को बढ़ाते हैं तो अभिक्रिया उस ओर विस्थापित होता है जिधर दाब कम होता है। तो आप अभिक्रिया में देख सकते हैं कि उत्पाद की ओर सल्फर ट्राइऑक्साइड के केवल दो मोल हैं, लेकिन अभिक्रियक की ओर आपको तीन मोल देखने को मिलेंगे, दो आपको सल्फर डाइऑक्साइड के और एक ऑक्सीजन के। तो हम ऑक्सीजन की सांद्रता को बढ़ाकर सल्फर डाइऑक्साइड की जो मात्रा है उसको बढ़ा सकते हैं। आइए चलते हैं ला शातलिए के दूसरे पॉइंट की ओर। उच्च दाब यानी कि दो एटीएम पर एसओ थ्री का उत्पाद अधिक होता है। तो यदि हम दाब की बात करें तो आप जानते हैं कि ला शातलिए के नियम के अनुसार किसी उत्क्रमणीय अभिक्रिया में दाब बढ़ाने पर अभिक्रिया का साम उस ओर विस्थापित होता है, यानी कि उस ओर परिवर्तित होता है जिधर अभिक्रिया के मोलों की संख्या जो हो कम हो। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि अभिक्रियक की ओर मोलों की संख्या तीन है और उत्पाद की ओर मोलों की संख्या दो है। तो यदि हम इस अभिक्रिया में दाब को बढ़ाते हैं तो अभिक्रिया अग्र ओर विस्थापित होगी। क्यों विस्थापित होगी? क्योंकि यहाँ पर जो उत्पाद है उसके मोलों की संख्या कम है। तो चलते हैं ला शातलिए के अनुसार इस अभिक्रिया के लिए तीसरे पॉइंट पर। तो इस अभिक्रिया के लिए निम्न ताप पर SO3 के उत्पादन की दर क्या होगी? अधिक होगी, यानी कि इस परिस्थिति में हमें कम ताप लेना होगा। क्यों लेना होगा मैं यहाँ पर समझा देता हूँ। क्योंकि हम सभी जानते हैं जब किसी अभिक्रिया में ऊष्मा उत्पन्न होती है, यानी कि अभिक्रिया ऊष्माक्षेपी होती है, तो उस अभिक्रिया में तो ऑलरेडी ऊष्मा निकल रहा है। तो ऑलरेडी जब उस अभिक्रिया में ऊष्मा निकल रहा है तो हमें ताप की तो कोई आवश्यकता ही नहीं है। तो अभी हमने देखा कि जब हम सल्फर ट्राइऑक्साइड का निर्माण कर रहे हैं तो उस अभिक्रिया में ऊष्मा निकल रहा है, क्योंकि वह एक ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया है और ये ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया होने की जगह होने की वजह से हमको यहाँ पर निम्न ताप की आवश्यकता पड़ती है। तो हम निम्न ताप का यूज़ करके एस ओ थ्री के उत्पादन की दर को क्या कर सकते हैं, बढ़ा सकते हैं। लेकिन यहाँ पर एक पॉइंट याद रखिएगा कि इस अभिक्रिया में हम बहुत निम्न ताप यूज नहीं कर सकते। इसके लिए हमें एक अनुकूल ताप लेना होगा और वो अनुकूल ताप है छः सौ तिहत्तर केल्विन से लेकर सात सौ तेईस केल्विन, यानी कि इस अभिक्रिया को कराने के लिए हमें छः सौ तिहत्तर केल्विन से लेकर सात सौ तेईस केल्विन ऊष्मा की आवश्यकता पड़ेगी। हम बहुत अधिक निम्न ताप नहीं ले सकते। तो यहाँ पर अभिक्रिया में मैं दाब और ताप दोनों लिख ले रहा हूँ क्योंकि मैंने दाब बताया था लगभग हमें दो एटीएम लेना है और ताप लगभग हमें लेना है छः सौ तिहत्तर से सात सौ तेईस केल्विन। चलते हैं अगले पॉइंट की ओर। अगला पॉइंट ये कह रहा है कि उत्प्रेरक की उपस्थिति से अभिक्रिया की दर क्या होती है, बढ़ जाती है। तो इस अभिक्रिया के लिए हम जो उत्प्रेरक यूज़ करेंगे वो है हमारा वेनेडियम पेंटाऑक्साइड यानी कि वी टू ओ फाइव, जो कि अभिक्रिया की दर को अग्र अभिक्रिया के ओर विस्थापित करता है, जिससे कि सल्फर ट्राइऑक्साइड का उत्पादन अधिक होता है। तो यहाँ पर हमने सल्फ्यूरिक अम्ल के निर्माण के लिए तीनों स्टेप देख लिया, इसके अलावा आवश्यक परिस्थितियों को देख लिया। अब नेक्स्ट हम देखेंगे इसके फ्लो चार्ट को, जिसमें कि आपको कैसे कॉन्टैक्ट विधि द्वारा सल्फ्यूरिक अम्ल का निर्माण करना है वो बताया गया। तो ये फ्लो चार्ट आपको एन सी ई आर टी की बुक में देखने को मिलता है और इसको हम समझेंगे और देखेंगे कैसे इन तीन स्टेप को इसमें फॉलो किया गया है और H2SO4 का निर्माण किया गया है। तो यहाँ पर आप पहला पार्ट देख सकते हैं जो कि है सल्फ़र बर्नर, जिसके अंदर प्लेटें लगी हुई हैं और इसके ऊपर सल्फ़र रखा हुआ है। तो सल्फ़र की जगह हम आयरन पायराइट भी यूज़ कर सकते हैं। तो आप देखेंगे कि जब हम इसमें नीचे से वायु प्रवाहित करते हैं और वायु प्रवाहित करके इसे हम गर्म करते हैं, तो गर्म होने के साथ यह सल्फ़र से अभिक्रिया करता है और सल्फ़र डाइऑक्साइड बनाता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एस ओ टू लिखा हुआ है, प्लस इसके साथ ऑक्सीजन भी लिखा हुआ है, क्योंकि इस अभिक्रिया में हम अत्यधिक वायु प्रवाहित करते हैं इसलिए कुछ वायु की मात्रा बची रह जाती है। तो कुछ वायु जो होती है वो सल्फ़र से अभिक्रिया करके सल्फ़र डाइऑक्साइड बना देती है, जबकि जो बची हुई एक्सेस ऑक्सीजन होती है वो सल्फ़र डाइऑक्साइड के साथ बाहर निकलती है। तो सल्फ़र बर्नर के ऊपरी पार्ट से हम सल्फ़र डाइऑक्साइड को हम ऊपर की ओर निकालते हैं और निकाल कर अगले पार्ट में भेजते हैं, जिसे हम बोलते हैं धूल अवक्षेपक। तो इस पार्ट में हम सल्फ़र डाइऑक्साइड को कुछ देर के लिए छोड़ देते हैं, जिसके कारण इसमें जो अवशिष्ट पदार्थ है यानी कि जो धूल के कण है वो नीचे की ओर बैठ जाते हैं। और इसके बाद हम जो सल्फ़र डाइऑक्साइड है इसको भेजते हैं धोने एवं शीतलीकरण कक्ष में, जो कि एक तीसरा पार्ट है। तो इस कक्ष में होता क्या है, इस कक्ष में ऊपर से जल की फुहारें निकलती हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर जल की फुहारें निकल रही हैं। नीचे की ओर प्लेट लगे हुए हैं। प्लेट इसलिए लगाया गया है कि जब हम सल्फ़र डाइऑक्साइड गैस को ऊपर की ओर भेजते हैं तो वो इससे होकर धीरे-धीरे गुजरता है और किनारे से जल के संपर्क में आता है। तो जल के संपर्क में आने के लिए और अच्छे से अभिक्रिया होने के लिए हम क्या कहते हैं, इसमें प्लेट लगाए हुए हैं। तो जब ऊपर से जल की फुहारें गिरती हैं तो अगर सल्फ़र डाइऑक्साइड के साथ अभी भी धूल के कण होंगे तो ये जल के साथ भीग कर नीचे की ओर बैठ जाएंगे, जो कि अपशिष्ट जल का निर्माण करेंगे। तो जो सल्फर डाइऑक्साइड में धूल के कण थे, धूल अवक्षेपक में अलग नहीं हो पाए, इस कक्ष में आकर अलग हो जाते हैं। तो यहाँ पर भी हम धूल के कणों का अवक्षेपण करते हैं, या फिर कह सकते हैं कि सल्फर डाइऑक्साइड से हम धूल के कणों को अलग करते हैं। तो इस कक्ष को हम धावन कक्ष या फिर वॉशिंग टावर भी कह सकते हैं। अब इसके बाद इन सल्फर डाइऑक्साइड को हम भेजते हैं शुष्कन कक्ष में, या फिर हम कह सकते हैं शुष्कन मीनार में, जिसे इंग्लिश में ड्राइंग टावर कहते हैं। तो यहाँ पर जो सल्फर डाइऑक्साइड होती है वो धीरे धीरे ऊपर की ओर जाती है। अब धीरे धीरे इसलिए ऊपर की ओर जाती है क्योंकि इसके मार्ग में क्वार्ट्ज की जो टुकड़े होती हैं वे रखी होती हैं। तो आप देख सकते हैं इनके बीच में स्पेस है, तो इन्हीं स्पेस से होकर सल्फर डाइऑक्साइड गैस ऊपर की ओर जाती है। तो जब सल्फर डाइऑक्साइड गैस का मिश्रण ऊपर की ओर जाता है तो ऊपर की ओर सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल की फुहार गिरती है और यह सल्फर डाइऑक्साइड में उपस्थित जो जलवाष्प है, अब ये जलवाष्प कहाँ से आया? तो आपने देखा कि पीछे की तरफ जब हमने सल्फर डाइऑक्साइड को वॉशिंग टावर में भेजा था तो वहाँ पर आते समय इसमें जल के कुछ बूंदे या कह सकते हैं जल के कण रह जाते हैं, ठीक है। तो जब हम वॉशिंग टावर से इसे शुष्कन यानी कि ड्राइंग टावर में भेजते हैं तो उस कंडीशन में सल्फर डाइऑक्साइड के साथ जलवाष्प रह जाता है। तो H2SO4 क्या करता है, इस जलवाष्प को अवशोषित कर लेता है। तो इसके बाद क्या रह जाता है, सल्फर डाइऑक्साइड रह जाता है। और यह सल्फर डाइऑक्साइड कैसा होता है, शुष्क होता है, यानी कि ड्राई होता है। तो यहाँ पर शुष्क SO2 का निर्माण होता है, इसलिए इस टावर को हम शुष्कन टावर यानी कि ड्राइंग टावर कहते हैं। अब इस शुष्क SO2 को हम भेजते हैं आर्सेनिक शुद्धिकारक में। यहाँ पर फेरिक हाइड्रोक्साइड रखा रहता है जो कि आर्सेनिक की अशुद्धियों को दूर करता है। तो इस तरह जो प्राप्त शुष्क सल्फर डाइऑक्साइड है, अगर इसमें कुछ आर्सेनिक की अशुद्धियाँ होती हैं तो वो आयरन हाइड्रोक्साइड द्वारा अवशोषित कर ली जाती हैं। अब यहाँ पर एक बात आती है कि यहाँ पर आर्सेनिक की अशुद्धियों को अलग करना ज़रूरी क्यों है, तो आगे आपको ये बात समझ में आ जाएगी, ठीक है। मैं आगे आपको बताऊंगा कि क्यों ज़रूरी है। अब इसके बाद जो सल्फर डाइऑक्साइड गैस के मिश्रण है इसे हम भेजते हैं पूर्व तापक में और इसे यहाँ पर गर्म करते हैं और गर्म करके भेजते हैं उत्प्रेरकी परिवर्तक में। तो इस उत्प्रेरकी कक्ष में प्लेट लगे हुए हैं और इस प्लेट पर रखा हुआ है वेनेडियम पेंटाऑक्साइड यानी कि वी टू ओ फाइव, जो कि एक उत्प्रेरक है। इसके स्थान पर हम प्लेटिनम का उपयोग भी कर सकते हैं। यहाँ पर एक पॉइंट को आप ध्यान से समझिएगा, यदि हम यहाँ पर प्लेटिनम का उपयोग करते यानी कि प्लेटिनम जाल का उपयोग करते तो ये जो आर्सेनिक है, आर्सेनिक पॉइजन का कार्य करता है, यानी कि यह एक उत्प्रेरक विष होता है। इसलिए यहाँ पर आर्सेनिक की जो अशुद्धियाँ हैं उनको अलग कर दी गई, यानी कि अवशोषित कर ली गई। किसके द्वारा अलग की गई? फेरिक हाइड्रोक्साइड द्वारा।
तो वेनेडियम पेंटाऑक्साइड की उपस्थिति में सल्फर डाइऑक्साइड ऑक्सीजन से अभिक्रिया करके सल्फर ट्राईऑक्साइड का निर्माण करता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि SO3 यानी कि सल्फर ट्राईऑक्साइड का निर्माण हुआ है। अब ये जो सल्फर ट्राईऑक्साइड है इसे हम उत्प्रेरकी परिवर्तक से ऊपर की ओर बाहर निकालते हैं और इसे एक पाइप के द्वारा भेज देते हैं एक दूसरे टावर में, जिसे हम बोलते हैं एब्जॉर्प्शन टावर, हिंदी में बोलते हैं अवशोषण टावर। तो इस टावर में अंदर की ओर क्वार्ट्ज भरे होते हैं तथा ऊपर की ओर सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल फुहारे के रूप में गिरता है। तो यहाँ पर क्वार्ट्ज इसलिए भरा हुआ है कि जो सल्फर डाइऑक्साइड है वो तेज़ी से न जाए, वो धीरे धीरे जाए, ताकि वो सांद्र H2SO4 से आसानी से क्रिया कर सके और इस प्रकार से ओलियम का निर्माण होता है। यानी कि जो सल्फर ट्राइऑक्साइड है सांद्र H2SO4 से अभिक्रिया करती है और ओलियम बनाती है। तो ये जो हमें ओलियम प्राप्त हुआ है इसको हम अलग कर लेते हैं और जब भी हमें सल्फ्यूरिक अम्ल की आवश्यकता पड़ती है इसमें जल मिलाते हैं और सल्फ्यूरिक अम्ल प्राप्त करते हैं। तो इस तरह से आप इस फ्लो चार्ट के द्वारा सल्फ्यूरिक अम्ल के निर्माण की विधि को लिख सकते हैं। तो यहाँ पर आप एग्ज़ाम में कैसे लिखेंगे मैं आपको लिखना भी बता देता हूँ, ताकि आप दो चार पॉइंट एग्ज़ाम में लिख सकें और अच्छे नंबर प्राप्त कर सकें। तो क्या पॉइंट आप लिखेंगे, आइए मैं आपको पॉइंट वाइज बताता हूँ। तो सबसे पहला आपका हेडिंग होगा सल्फर बर्नर या पायराइट बर्नर। तो यह एक प्रकार की भट्टी होती है जिसमें कि सल्फर या फिर आयरन पायराइट वायु की उपस्थिति में गर्म करते हैं, जिससे कि सल्फर डाइऑक्साइड गैस प्राप्त होता है। तो जैसा कि मैंने आपको बताया था कि यह सल्फर बर्नर है जिसमें कि SO2 gas बनती है। इसके बाद है धूल अवक्षेपक, जिसे इंग्लिश में बोलते हैं डस्ट प्रेसिपिटेटर। तो यहाँ पर पायराइट बर्नर से प्राप्त जो गैसीय मिश्रण है जिसमें कि SO2 और ऑक्सीजन होते हैं, इनको हम धूल अवक्षेपक में प्रवाहित करते हैं, जहाँ पर इन गैसों में उपस्थित जो धूल के कण होते हैं वो अलग हो जाते हैं। तो तीसरा जो कक्ष है वो है धोने एवं शीतलीकरण का मीनार, जिसे हम बोलते हैं वॉशिंग एंड कूलिंग टावर। तो धूल कक्ष से जो प्राप्त गैसीय मिश्रण है इसे हम क्या कहते हैं, धावन मीनार में नीचे की ओर प्रवाहित किया जाता है तथा ऊपर से जल आती है। जल के द्वारा धूल के जो शेष कण हैं तथा कुछ अन्य अशुद्धियाँ हैं वो अवशोषित कर ली जाती हैं तथा गैसीय मिश्रण का ताप कम हो जाता है। यानी कि जो धूल कक्ष से प्राप्त सल्फर डाइऑक्साइड गैस है, अगर उसमें कुछ भी धूल के कण हैं वो ऊपर से जल के साथ क्रिया करते हैं और अपशिष्ट जल के रूप में बाहर निकल जाते हैं। और इसके साथ ही साथ जो सल्फर डाइऑक्साइड का अगर ताप अधिक होता है, क्योंकि हमने पीछे उसको गर्म किया हुआ है, तो उसका जो ताप होता है वो धीरे-धीरे कम हो जाता है। इसके बाद हम भेजते हैं इसे शुष्कन मीनार में, यानी कि ड्राइंग टावर में। तो वॉशिंग टावर से प्राप्त गैसीय मिश्रण को हम शुष्कन मीनार में नीचे से प्रवाहित करते हैं। इस मीनार में ऊपर से सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल गिरता है, जो कि गैसीय मिश्रण से जल वाष्प को अवशोषित कर लेता है। यानी कि जो सल्फर डाइऑक्साइड गैस है, जब हम उसको पानी में धोए तो उसमें जो जल के वाष्प होते हैं, जब हम ऊपर से ड्राइंग टावर में H2SO4 गिराते हैं तो क्या कहता है, इस जल को अवशोषित कर लेता है और शुष्क SO2 gas और ऑक्सीजन को आगे भेजता है। इसके बाद हम इसे भेजते हैं आर्सेनिक शुद्धिकारक में, यानी कि आर्सेनिक प्यूरीफायर में। तो शुष्कन मीनार से प्राप्त जो गैसीय मिश्रण को हम आर्सेनिक शोधक में भेजते हैं तो आर्सेनिक शोधक में फेरिक हाइड्रोक्साइड भरा होता है, जो कि गैसीय मिश्रण में उपस्थित आर्सेनिक की अशुद्धियों को अवशोषित कर लेता है। तो यहाँ पर आप फिगर में देख सकते हैं, ये आर्सेनिक शुद्धिकारक है, जो कि सल्फर डाइऑक्साइड में अगर उपस्थित आर्सेनिक की अशुद्धियाँ होंगी तो ये क्या करेगा, अवशोषित कर लेगा। इसके बाद हम भेजते हैं इसे पूर्व तापक में, यानी कि प्री हीटर में। तो आर्सेनिक शुद्धिकारक से गैसीय मिश्रण को पूर्व तापक में भेजा जाता है, जहां पर गैसीय मिश्रण को गर्म किया जाता है। तो इसे गर्म करने से क्या लाभ है, आगे आपको ये बात समझ में आ जाएगा। अब इसके बाद हम इस गैसीय मिश्रण को भेजते हैं उत्प्रेरकीय परिवर्तक में, यानी कि कैटालिटिक कन्वर्टर में। तो पूर्व तापक में गैसीय मिश्रण यानी कि सल्फर डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन का मिश्रण होता है, जिसे हम गर्म करने के पश्चात उत्प्रेरकी परिवर्तक में भेजते हैं, जहाँ पर उत्प्रेरक भरा होता है और उत्प्रेरक के रूप में हम वेनेडियम पेंटॉक्साइड या फिर प्लेटिनम का उपयोग करते हैं। और इसके लिए जो अभिक्रिया है आप देख सकते हैं कि सल्फर डाइऑक्साइड गैस और ऑक्सीजन वी टू ओ फाइव या फिर प्लेटिनम की उपस्थिति में अभिक्रिया करके सल्फर ट्राईऑक्साइड बनाते हैं। तो आप देख सकते हैं राइट साइड प्रोडक्ट के रूप में सल्फर ट्राईऑक्साइड उपयोग हुआ है। और मैंने पीछे इसके लिए आपको कंडीशन भी बताया था कि दो ए टी एम प्रेशर लेंगे और टेम्परेचर जो लेंगे लगभग सात सौ तेईस केल्विन लेंगे। तो यहाँ पर मैंने बताया था कि यहाँ पर हम इसको गर्म करते हैं तो कंडीशन यही है कि इस अभिक्रिया में हमें अधिक सल्फर ट्राईऑक्साइड प्राप्त करना है। तो अधिक सल्फर ट्राईऑक्साइड प्राप्त करने के लिए हम एक कंट्रोल अमाउंट में इसे गर्म करेंगे और यहाँ पर टेम्परेचर हम लेंगे लगभग दो सौ तिहत्तर केल्विन। तो यहाँ पर अभिक्रिया होगा और सल्फर ट्राईऑक्साइड बनेगा। अब इस सल्फर ट्राईऑक्साइड को हम भेजेंगे अवशोषण टावर में, जिसे बोलते हैं एब्जॉर्प्शन टावर। तो उत-, उत्प्रेरकीय परिवर्तक से प्राप्त एस ओ थ्री गैस को जब हम अवशोषक मीनार में भेजते हैं तो ऊपर से सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल गिरता है, जो कि एस ओ थ्री से अभिक्रिया करता है और अभिक्रिया करके बनाता है ओलियम। और इस प्रकार से हम ओलियम को जल में मिलाकर H two S O four प्राप्त करते हैं। आई होप आपको सभी बातें समझ में आ गई होंगी और आपको किस तरह एग्जाम में लिखना है ये भी बात समझ में आ गया होगा।
तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। आपको आज का वीडियो कैसा लगा आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करिएगा और अपने दोस्तों में इसे शेयर करना मत भूलिएगा। और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बगल में जो बेल आइकन है उसे प्रेस करिएगा और ऊपर की ओर जो ऑल का ऑप्शन है उसे सेलेक्ट कीजिएगा ताकि जब भी मैं इस तरह के वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप पर पहुँचे। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।